तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को बिल्कुल सही का एक दिन एक एक दिन की जो महनत है वो एक दिन बहुत बड़ा दमागा करेगी और इसी उमीद के साथ आप लोग की SCS की प्रिलिम्स की तैयारी अच्छे से चल रही होगी मैं उमीद कर सकता हूँ और वो एक कहवत है ना की बूंद बूंद से घड़ा भरता है जब तक आप एक एक दिन की महनत नहीं करोगे एक एक घंटे को इन्वेस्ट अच्छे से नहीं करोगे पढ़ाई पर नहीं लगाओगे तब तक आप लोग की ये तैयारी नहीं होने वाली है इसी उमीद के साथ आप लोग पढ़ते रहिए अच्छी चीज़े करते रहिए तो लाश्ट क्लास के अंदर हम लोगों ने हरियाना जिगरफी को लगबग 90% कवर कर लिया था 10% जो factual information है जैसे national highway हुआ जैसे for example कोई नहर हुई तो वो उनके notes में आप लोग को provide करवाद हुआ वो उसमें ज़्यादा कुछ ऐसी कुछ खासीज है नहीं आज की कलास के अंदर हम लोग एक नया topic cover करेंगे एक नया subject start करेंगे हरियाना का और वो है हरियाना की quality हरियाना की quality को समझने से पहले आप लोग को यह जानना जरूरी है कि हरियाना की formation कैसे हुई हरियाना का उध्य कैसे हुआ देखो मैं आप लोग को एक point बताता हूं कोई भी नया स्टेट जब बनता है तो ऐसा नहीं बोल सकते कि यार एक साल के अंदर यह सारी घटना हुई और उसमें यह स्टेट बन गया अगर आप लोग एक्जामपल देखते हो किसका आंदर परदेश का तो चेतन सर ने आप लोग को पढ़ाया है डेटेल के अंदर की रियोर्गनाईजेशन ओफ स्टेट कैसे कैसे हुआ तो यह जो आंदर परदेश स्टेट है इसके पीछे भी लंबा आंदोलन चला सेम स्टोरी आपको हरियाना की दिखाई देगी संथ फते सिंग का वर्ज दिखाई देगा आपको पंजाब सबको लेकर आपको तारा सिंग जी की रिपोर्ट दिखाई देगी सर दल सम्मेलन दिखाई देगा तो यह बहुत लंबा टाइम प्रेड चला और ये जो time period था इस time period पे आपको दिखाई देगा कि यहाँ पर भई एक के बाद एक के बाद एक पंजाब से हरियाना अलग होना चीए हिंदी बेल्ट के लिए यह होना चीए पंजाबी के लिए यहाँ तक चीज़े होनी चीए पूरा का पूरा development आप लोग को दिखाई शुरू करने से पहले मैं आप लोग को एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूं देखो हिस्ट्री से ही जुड़ी हुए और उसको जोड़ना है अपने formation of हरियाना के साथ इस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर आती है और जब यह यहाँ पर आती है तो बहुत सारी European powers इंडिया में थी पुर्दगाल थे, डस थे, इंगलिज थे, डैनिज थे, फ्रांस थे, modern history में आप लोग पढ़ोगे, भरसर आपको गराएंगे तो Britain ने क्या किया, सबसे पहला काम तो इनको defeat करना सुरू किया, हराना सुरू किया Battle of Savali, Battle of Bedra, Battle of Bandivas, इन सब के अंदर इनको हरा दिया जब इनको side में कर दिया, फिर अगला step क्या हुआ, अगला कदम यह हुआ कि अब जो इन्डिया के अंदर, यह सभी की सभी जो powers है, जो original power है, छेतरिये, जो शक्ति है उनको हमनों हराना सुरू करते है, उनका annexation करना सुरू करते है इसी तरज पर आपको दिखाई देगा, पंजाब के साथ सर्जन अर्जन की संदी की जाती है जब पंजाब के साथ यह सर्जन अर्जन की संदी की गई, तो उस टाइम पे हरियाना, जो यह थोड़ा बहुत अलग छेतर था इसको या पंजाब को आप बोल दो कोई लिक्कत नहीं है, यह जो पंजाब हरियाना का चेतर था, इसको किस ने मिला लिया, ब्रिटिस ने अपने टाइम पे मिला लिया पंजाब का पूरा बेक्ग्राउंड समझोगे, वह वहाँ पर आप लोग देख लेना 1803 के आसपास ब्रिटेन ने हरियाना का एनेक्सेशन कर लिया, आप ऐसा बोल जकते हो, कि हम लोग हरियाना पट रहे तो वो ही देखेंगे, उसके बाद देखो क्या हुआ, टाइम पेड बीचता गया, 1832 का टाइम पेड आया और ये जो 1832 का टाइम पेड था, इस टाइम पेड पे देखो, 1803 के अंदर इसको इस इंडिया कंपनी में मिला दिया गया, 1832 के टाइम पेड पे ट्रांसफर कर दिया गया, नोर्थ वेस्टरन फरंटियर या नोर्थ वेस्टरन प्रोविंसेज और बिटेस इंडिया, ये इसका में हेड हुआ करता था United Provinces जो है सिंक्त प्रांच जो है उसमें North West Frontier जो है North West Provinces जो है उत्तर पश्चिमी प्रांच उसका इसको हिस्सा बना दिया गया कब 1832 में 1832 के बाद स्टोरी देखो कैसे सुरू होती है फिर स्टोरी आएगी आपकी 1858 के और उस 1858 के स्टोरी में क्या हुआ देखो यहाँ पर 1803 के अंडर East India Company ने British East India Company ने किसमें मिला लिया इसको अपने अंदर मिला लिया सर्जन रजन की ट्रीटी आप लोग हिस्ट्री में देखते हो 1832 के अंदर इसको ट्रांसफर कर दिया गया Northwest Frontier के अंदर अब आप लोग एक चीज़ जानते हो है 1848 से लेके 56 तक एक ख्योरी आती है डलोजी की Doctrine of Labs विले की नीती अवेबगत का सधाल इस Doctrine of Labs में क्या था कि अगर किसी का कोई successor नहीं है तो उस रेजन को मिला लो तीन तरीके के स्टीट बाट दिये गए हलाकि ऐसे इसका ज़्यादा कोई पंजाब से लेना देना है नी लेकिन इसका 1858 के एक्ट से लेना देना है और इसी के तर्ज़ पर या भूस सारे रेजन इखटा हुए और इन्ही समक्य स्टेटर्स के ऊपर इनके आधार के ऊपर दर्जे के आधार पर अपने हाँ पर 1857 का 1857 की कलांति या 1857 का विथरो शुरू हो गया ये जो 1857 का रिवोल्ट था इस रिवोल्ट के रेजल्ट में आपको दिखाई देगा 1858 का जो एक्ट आया उस 1858 के एक्ट के अंदर कुछ चेंजिस किये गए किसके अंदर आज का जो हरियाना है पंजाब है उसके अंदर और देखते हैं क्या चेंजिस किये गए वो एक बार आप लोग को देखना है देखो जो 1858 था इसके अंदर ये हुआ कि यार एक तो पहले बोल दिया कि हम कोई भी नए नए स्टेट को एनेक्श नहीं करेंगे उसका doctrine of labs की policy उसके उपर लागू नहीं करेंगे जब रदस्ती नहीं मिलाएंगे उसको उस policy को हम लोग खतम कर रहे है और ये जो अपना हरियाना का कुछ पार्ट है जो north west frontier का हिस्सा माला जाता था उसको किसके अंदर मिला रहे हैं उसको हम लोग मिला रहे हैं पंजाब के 1858 1858 से हरियाना पंजाब का हिस्सा हो गया लेकिन 1858 से लेकि 1947 तक एक लोंग डूरेशन में ना तो पंजाब के लोग असेप्ट कर पाए आप लोग बड़े बाई हो देखो आज की किलास में कोई ऐसी चीज नहीं बोलूंगा जिससे किसी को कोई चीज बुरा लगे इस टा हरियाना था 1858 से लेकि 1947 तक यह जो टाइम प्रिड़ था इस दोरान बड़े बड़े आंदोलन हुए फास्ट हुए वर्त हुए अलग-अलग जगों पर डिमांड रखी कई अलग-अलग चीजों की तो आपको जैसे संथ फते सिंग का वर्त तारा सिंग जी की रिपोर्ट कि इस सारी की सारी चीज़ें आप लोग फिस्टरी के अंदर देखते हो जब यह चीज़ें आप लोगया को दिखाई देगी तो एक चीज़ समझ में आएगी कि कोई भी नया स्टेट जो बनता है वो एक दिन की डिमार्ड पर नहीं हो जाता यह आज की कलास के अंदर हरियाना की कलास के अंदर आपको देखने को मिलेगा 1947 तक ही चीज़े चलती रही उसके बाद फिर अलग अलग तरीके की चीज़े आती है जैसे फजल अली धर कमेटी जे वीपी कमेटी और फजल अली कमिशन आया इन्होंने अपनी रिपोर्ट दियो फिर फाइनली आगे चलकर हुकुम सिंग कमेटी की रिपोर्ट आती सहा कमिश बनता है और फिर फाइनली अपना क्या होगा अलग हरियाना स्टेट बनेगा तो अब एक बार इसको हम लोग आगे की तरह समझते हैं 1858 के इंदर इसको किसका पार्ट बना दिया गया इसको पार्ट बना दिया गया पंजाब का अब थोड़ा सा बैक्ग्राउंड आप अगर आप लोग देखते हो उस टाइम पे भी पंजाब और अपना बंगाल यह दो स्टेट दो प्रोविंसेस ऐसे हुआ करते थे जहां पर कोन हुआ करती थी मुस्लिम मेजोर्टी हुआ करती थी अच्छी खासी मुस्लिम लोग बराबर होते थे हिंदूों के तो उनके भी कहीं न कहीं परशनल इंटर चुपे होते थे अब 1909 का जब आप लोग एक्ट देखते हो तो इसी के अंदर आपको दिखाई देगा कि सेपरेट इलेक्टोरल किया गया किसके लिए मुसलिम के लिए मुसलिम को सेपरेट इलेक्टोरल दिया गया इसका मतलब यह हुआ कि मु लेट भी कौन होगा, मुसलिम होगा, वोट डालेगा कौन? मुसलिम, सेपरेट इलेक्टरल का यही तो मतलब होता है, इस 80% मुसलिम को वोट, मुसलिम लीडर को यह लोग वोट डालेगा, यह 20% हिंदू समझेंगे, हम तो वेले वैठे हैं, ऐसी वैठे है, चलो हम लोग इस से ऐतर को छोड़कर जगाओ को छोड़कर दूसरी जगा जाते हैं। अब अब कॉगे सार इसका क्या लेना देना मुस्लिम लीक से अब इस पीरजादा मुहम्मद हुसेन स्वागत कमेटी दिल्ली सेशन के हेड थे, ओल इंडिया मुस्लिम जो थी, पीरजादा मुहम्मद हुसेन साब उनके हेड थे, 1926 के अंदर ये क्या बोलते है, कि जो हर्याना स्टेट है, इसको पंजाब से अलग करके किसमें मिला दो, दिल्ली क इंडर मिला दो, क्या इंट्रेस्ट रहोगा, इनकी भाईजाब की मनसा क्या रही होगी, वो थोड़ी से किलर कर देता हूँ, देखो, एक पॉइंट आपको ध्यान रखना है, कि पंजाब से हटकर किसमें आना चीए, दिल्ली में आना चीए, रीजन क्या है, अब आप एक देखो, दिल्ली के आसपास का रीजन देखो, उस टाइम का, गुरुगरा, मेवात, पलवल, फरीदावा, आज का बता रहा हूँ है, लेकिन ये पूरा का पूरा रीजन, यहाँ पर मुस्लिम बेल्ट अच्छी खासी थी, मुस्लिम कम्यूनिटी अच्छी खासी थी, और आ एक मन्सा ये भी रही कि दिल्ली मेन सेंटर है, तो हम लोग की वर्किंग कमेटी भी वहां से काम कर रही है, तो इन लोग के इंटरेस्ट भी हम लोग के साथ जुड़े हुए होंगे, वो एक अलग पंजाब हो, उसकी डिमांड तो ये लोग करी रहे है, आप दूर मज जव 1926 के बाद 4 साल आगे चल जव, मुस्लिम मेजूर्टी रीजन को लेकर बात हो जाएगी, इकबाल जैसे वेखती आएंगे, चोदरी रहमत अली जैसे वेखती आएंगे, और कहेंगे मुस्लिम मेजूर्टी रीजन होना चाहिए, हाला कि उनकी वैसी कोई मन्चानी थे, लेक में मिला दिया जाए, दिल्ली के अंदर मिला दिया जाए, अब अगर मैं बात करूँ तो हमारी जो कॉंग्रेस है, उस टाइम की कॉंग्रेस है, उसने कुछ इक गल्दिया की है इतिहास के अंदर, लेकिन हो सकता है कि उस टाइम पे कुछ वक्त ही ऐसा रहा हो, जैसे एक ए हुआ दोनों को ओल इंडिया मुस्लिम लिख और कॉंग्रेस का उसने भी इस चीज की क्या दे दी अप्रूबल दे दी सेम चीज यहां पर इन्होंने दोराई कब प्रिंटी सिक्स के बाद जो प्रिंटी एट का टाइम पर दाता है उसके अंदर देखना है कैसे चीज यह कुद हो रहा है सरदल सम्मेलन जो दिल्ली के अंदर हुआ 1928 के अंदर दिल्ली परदेश कॉंग्रेस कमेटी आल्सो रिपीट सिमिलर डिमांड उन्होंने भी क्या बढ़ावा दिया यह चोटी चोटी जो इतियास की घ्टनाएं जो इंसिजेंट्स है यह एक दिन बड़ा धमाका कर जाएगे जैसे आपके छोटे छोटे एक एक घंटे एक दिन आपको डीस भी बना देंगे आपका एक एक दिन आपको SDM बना देगा ऐसे इतिहास की छोटी-छोटी घटना एक दिन क्या लेकर आजाएगी तुफान लेकर आजाएगी तुफान देखो कैसे आएगा तो यह सारी की सारी चीजे हुई उसके बाद आप लोग को पता है 28 जो टाइम प्रेड था हिस्ट्री के अंदर वो एक ऐसा जिन्ना का लेटर एग्रिमेंट 28 में ही मैं लग उसके एक साल के बाद तो होई गया था असपास पूर्ण सवराज डे को लेकर बाते होगी और यही सारी चीजे इसी को लेकर राउंट टेबल कॉंफरेंस बुलाई जा रही है आर्टी सी गोल में सम्मेलन देखो हिस्ट्री के अंदर भरसर आप लोग को यह सारी चीजे डिटेल में पढ़ा देंगे मैं तो एक ब्रीफ इंट्रोड़क्शन दे रहा हूं कि फर्स्ट राउंट टेबल कॉंफरेंस होई अब इस सेकंड राउंट टेबल कॉंफरेंस में देखना है कि क्या हुआ देखो यह जो सेकंड राउंट टेबल कॉंफरेंस होगी इसमें आपको दिखाई देगा सर जोफरी कॉर्बेट और सेक्रेटरी जो इंडियन डेलिगेशन के थे जैसे इस टाइम पे आपको पता है कि नए वाइसराइ के रूप में वेलिंग्टन आते है और जो सेक्रेटरी जो थे वो कौन थे से मुल होर तो यह जो सेक्रेटरी ओफ इंडियन डेलिगेशन है और जो सर जोफरी कॉर्बेट है यह फाइनेस कमिशनर थे उस टाइम पे पंजाब के री ओर्गनाइजेशन और पंजाब बाउंडरे सेपरेशन ओफ अमबाला डिवीजन तो इस सेकंड राउंड टेबल कॉनफरेंस में जब यह लोग पर्टिस्पेट करते हैं तो इन्होंने कहा कि जो अमबाला डिवीजन है अब डिवीजन का मतलब क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा यह बताता हूँ division का मिकलब होता है कि अमबाला और उसके आसपास के कुछ district कुछ छोटे-छोटे जिलो को मिला कर एक बड़ा संभाग बना दिया उसको क्या कहेंगे हम लोग division कहेंगे जैसे उस टाइम पे नारायनगड वगेरा का region हुआ उस टाइम पे अमबाला के आसपास का कुछ और एक छोटा चीतर हुआ यह उस पूरे छेतर को मिला कर क्या बनना चाहिए अमबाला division बनना चाहिए तो यह इनके डिमांड रही वहलब यह अपर region है यह अलग होना चाहिए यह सारी के सारी बाते होती है कब second round table conference में जो 1931 के अंदर होई तो अब देखो जो फ्रे कोरबेट साब जो थे वो finance commissioner थे इन्होंने एक logic यह भी दिया कि जब पंजाब हरियाना यह पूरा का पूरा एक है तो इनके finance में बड़ी problem आती है आप सोच सकते कि अगर कोई वेक्तिक post पर है तो अपने वाला तर्क जरूर देगा अगर for example माल लो मैं XYZ subject अच्छा पढ़ाता हूँ तो मैं उस subject को सबसे उपर रखोंगा आपका वो subject है तो आप उसको उपर रखोगे तो इन्होंने भी finance की चीज़ी अच्छी रही है आले कि B2 का सा जो है मैंने बता दिया आप लोग को तो ये जो पंजाब वाला रीजन है इसको separate किया जाना सी अंबाला डिवीजन से और अंबाला कोई छोटी डिवीजन नहीं है अंबाला एक अच्छी खासी डिवीजन है और उस अंबाला डिवीजन के इंदर जैसे आपका जगादरी होगा नारान गड़ हो गया पंजकुला, अंबाला इसका पार्ट हो गया ये शेतर है और अंबाला एक ऐसा शेतर है कि वहाँ पर पंजाबी बोलने वाले भी और वहाँ पर हिंदी बोलने वाले भी देखो तो second round table conference हो गई लेकिन धीरे-धीरे हम लोग आगे बढ़ रहे हैं लेकिन नतीजा कुछ निकला नहीं 31 के बाद जो अगला साल आता है 32 उसमें देखो क्या हुआ देखते हैं एक बार और सप्टेंबर 9,1932 फेमस नेशनलिस लीडर ओफ हरियाना एंड डेली दीन बंदु गुपता गेव ए स्टेटमेंट तो सेपरेट हरियाना कंसेडर 1932 का जो टाइम प्रेड था दीन बंदु गुपता ये अपनी स्टेटमेंट देते हैं और स्टेटमेंट देने के बाद ये क्या करते हैं हरियाना कंसेडरेट तुस दिफ्रेंट फ्रोम पंजाब लू भाई 1932 के अंडर ये बाते पूरी कर दि किसने इन्होंने पूरी बाते कर दी 1932 के अंदर क्या होना चाहिए एक separate state होना चाहिए किस से पंजाब से और देखो ये जो भी अपनी report दे रहे कोई भी later लिख रहे है तो इनका मानना ये था कि जैसे रोतक का region हुआ, गुडगावा का region हुआ, करनाल का region हुआ, कांगडा का region हुआ हिसार का region हुआ, अंबाला का हुआ, नारेंगर जगादरी हुआ इनकी बात ये लोग करते थे ना कि आज का जो पूरा हरियाना है आपको पता है जब हरियाना बना था तो उस टाइम पे हमारे पास साथ ही डिष्टिक थे आज 22 डिष्टिक है तो ये जो में में रिजन है हिंदी बेल्ट है, उसको लेकर ये लोग बाते करते थे डिमांड रखते थे, पंजाब से लग किया जाए सेम चीज़ है ना पंजाब के इंदर चल रही थी वो चाहते थे कि इनको अलग करो ना हम लोग उनको अपना रहे ना वो लोग हम लोग को अपना रहे तो ये प्रोब्लम यह पर दिखाई देगी तो 1932 के इंदर सेपरेट करने की बात की और किसने दीन बंधू गुपता ने आपको ज़्यादा फ्रेक्श्वल इंफोर्मेशन पे नहीं जाना है कि यो सारी चीज़े में नोट्स में प्रोवाइड करवा दूँगा सरफ स्टोरी को सुनते हुए चलना है 1932 के बाद कौन सा टाइम प्रड़ाता है वो एक बर समझना है देखो 1932 के कुछ टाइम तक कुछ सालों तक चीज़े क्या रही बिलकुल शान्त रही 1932 के बाद जो 1946 आया 1946 के अंदर जो पटा भी सीता रमया जी थे उन्होंने अपने एक स्पीस दी All India Linguistic Conference देखो यह जो 46 का टाइम प्रड़ था इसको एक बार समझना है 1946 में अभी जो अपना देश है वो आजादी के बिलकुल नजदीक है और इस टाइम पे बहुत सारे स्टेट हरिया सुरी इंडिया के जो बहुत सारे स्टेट है क्योंकि इस टाइम पर 14 स्टेट है यह जो स्टेट है जैसे ब्रिटेन की गवर्मेंट ने इनको चार पार्ट में बाटा पार्ट A के स्टेट, पार्ट B के, पार्ट C के और पार्ट D के कुछ के अंदर वो आते थे जहां आपर गवर्ने जनरल अभाई सराई का रूल है कुछ को Chief Commissioner Region रखा, कुछ को एक Independent State के रूप में ऐसे देखा गया तो यह पार्ट A, B, C और D के स्टेट है इसको बाइफर्केट किया किसने? ब्रिटेन की, ब्रिटस गवर्मेंट ने 1946 से ही लगातार हर स्टेट और खासकर वो स्टेट जिन्होंने एक लंबा अंदूल ने इसके पीछी चलाया वो चाह रहा है कि हमारी जो बोली है, हमारी जो भासा है, linguistic जो है, उसके वेस पर एक स्टेट बनाया जाए तो यहाँ पर आप लोग को दिखाई देगा कि एक linguist conference होती है कहाँ पर दिल्ली में और कौन पट्टा भी सीता रमया यह वो ही पट्टा भी सीता रमया है जो अभी आगे चलकर JVP committee जो बनेगी उसमें as a member नजर आएंगे यह वो ही पट्टा भी सीता रमया है जो सुभास संदर बोश जी से 1939 का जब तिरपूरी session हुआ तो उसमें हारे थे और गांधी ने फिर statement डीती कि यह पट्टा भी की हार नहीं यह मेरी हार है तो इन्होंने एक linguistic conference की कहाँ पर दिल्ली के अंडर और इस demand को क्या किया जिस्टेफाइस किया धेरे धेरे चीज़े बढ़ती जा रही है अभी तो problem हुई नहीं है शुरू अभी तो अब time period आएगा जब problem शुरू होगी अब यहाँ पर 66 के बाद आपको एक चीज़ दिखाई देगी दूसरे state जैसे एक example मैं बात करूँ अंदर प्रदेश को लेकर अंदुलन तेंज हो जाएंगे और उस अंदर प्रदेश की लेहर कहां तक नजर आजाएगी हरियाना तक हरियाना के बड़े बड़े लीडर के दिमाख में भी ये चलता आएगा कि अब हमें भी अपना एक क्या बनाना चाहिए एक नया state बनाना चाहिए तो लोग भई उनके दिमाख में भी वो चीज़ आ कर दुम कर रहे हैं दक्सिन हरियाना के अंदर तो चली रहा है गुजरात के अंदर भी चल रहा है हरियाना के अंदर भी ये ऐसी चीज़े दिखायी देगी कि हिंदी भासी बोलने वाले और पंजाबी बोलने वाले क्या होने doğru monsieur अलग होने चाहिए अबहार हम किसी बी आधार पर मैश नही करते कि हम लोग पुझाभी नहीं बौल सकते वो लोग लोग भी नही बोल सकते कल्चर अलग है उनका हमारा कल्चर अलग है अगर कोई पंजाबी भाई है तो भाई इस चीज को कोई पर्शनली नहीं लेगा पहले ही बता रहा हूं कि कहीं बोलोग नहीं सर्तों में बात कर रहे हैं देखो इसके बाद क्या चीज़ आपको दिखाई देगी यह सारी की सारी हुई तो ओल इंडिया लिंग्विस्टिक कॉन्फरेंस इन्होंने की और जिस्टिफाई किया इसको डिमांड को 46 के बाद का जो टाइम प्रेड है उसमें आप लोग देखना उसके बाद क्या होता है फिर बना दी क्या धर कमेटी या धर कमेशन अभी साइद एक दो क्लास पहले ही सर ने आपको यह वाला टोपिक कराया है लेकिन मैं तो एक छोटा सा पॉइंट आप लोग को इसमें बता रहा हूँ धर कमेशन देखो 46 के बाद 1946 के अंदर जब पट्टा भी सीता रमिया जी ने कॉन्फरेंस की 1947 में इंडिपेंडन्स मिली और सबसे बड़ा चैलेंज यही लिंग्विस्टिक का आया आंदर प्रदेश बनना चाहिए तेलगु भासी लोग इस चीज़ के डिमांड रख रहे हैं तो यह जो आंदर प्रदेश बनना चाहिए इसको लेकर वहाँ पर मुवमेंट सुरू हो गए तो अब जो धर कमेटी बनी 1948 के अंदर यह अपनी रिपोर्ट में बोलती है कि हम लोग लिंग्विस्टिक के बेस पर भासा के अधार पर राज्य नहीं बनाएंगे स्टेट नहीं बनाएंगे और यह जो रिपोर्ट है यह ऐसा नहीं कि सरफ अंदर प्रदेश को लेकर है यह अगर हरियाना में भी कोई छोटा मोटा अंदोलन मुवमेंट वगेरा हो रहा है पंजाब रिजन में भी तो यह मना कर रहे है भासा के आधार पर लेंग्विज के बेस पर स्टेट नहीं बनाएंगे और लेंग्विज के बेस पर स्टेट ना बनाने का एक रिजन है और वो रिजन क्या है अगर हम लोग लेंग्विज के बेस पर स्टेट बनाते है तो यह इस सीज़ का क्या मतलब हुआ कि हम अपने कल्चर को प्रोटेक्ट कर रहे है हम एक सेकुलर कंट्री की तरफ आगे बढ़ रहे है हमारा जो प्रियंबल है फिर उसकी क्या रिलेवन्स रहे गई प्रस्तावना जिसके अंदर हम लोग बात करते है यूनिटी इंटेग्रेटी की तो आप क्या है देश को तोड रहे हो तो धर कमीटी ने साफ मना कर दियो और कहा कि अगर स्टेट बनना चाहिए तो एड्मिस्टेटिव वेशिस पर बनना चाहिए प्रशाशनिक आधार पर बनना चाहिए ऐसे तो फिर ये होगा कि एक भासी बोलने वाले लोग एक शेतर में होंगे, दूसरी भासा बोलने वाले लोग दूसरी शेतर में होंगे, वो हमसे कटा हुआ समझेंगे, हम उन्से कटा हुआ समझेंगे, जिसे आज के टाइम पर आप लोग देखो, जब आप लोग देखते हो तो नोर्थ इंडिया व बोलेंगे मदरासी है, साउथ इंडिया वाले को उपर वाले सारे पनजाबी लगते हैं, जैसे अगर मैं बात करूँ, तो आपको कोई अंधर का वेक्ती मिल गया, तो कोई तमिल नाडु का वेक्ती मिल गया, तो वो कितना ही समझा ले कि भाई मदरास अलग है और आंदरा का ये वाला region अलग, अच्छा अच्छा मदरासी हो, मदरासी हो, ठीक हो, उसे गम चल जाएगा, इन लोग को क्या लगता है, इन लोग को लगता है कि अच्छा बोल दिया, भाई हम तो UP से है, अच्छा अच्छा पंजाबी हो, ठीक है, तो ये प्रोबलम यहाँ पर आपको किजे रहेगी तब तक हम integrity वाला concept कैसे लागू कर पाएंगे जो हम लोग प्रियंबल में बोल रहे हैं unity and integrity of nation राष्ट की एक ताखंडता तो धर कमेटी ने मना कर दिया देखो होता क्या है जब कोई एक अंदोलन होता है तो वो सरकार के उपर देखता है कि सरकार की पर आंदोलन को तेज कर देता है तो धर कमेटी की रिपोर्ट आई धर कमेटी ने मना कर दिया administrative basis के उपर state नहीं बनेगा नहीं बनेगा तो वहां पर धीरे धीरे और आंदोलन शुरू हो गया फिर उसके बाद इस धर कमेटी की रिपोर्ट को investigate करने के लिए जाज करने के ल अब पट्टावी सीता रमिया आपको पता है 1946 के अंदर ये conference कर चुके थे तो जवाला नहरू बलब भाई पिटल पट्टावी सीता रमिया इन्हों ने क्या किया इन तीन मेंबर को लेकर एक कमेटी बनी और इसकी रिपोर्ट एपरेल 1949 के something 1949 के आसपास आती है कमेटी तो द कुछ टाइम के लिए ठुकरा दिया कि कुछ टाइम के लिए हम लोग भासा के आधार पर राज्ये नहीं बनाएंगे तो इन्होंने मना कर दिया अब जब इन्होंने मना किया 1946 से लेके टाइम प्रड आप लोग देखो कौन सा 1949 धर कमेटी आ गई जे वीपी कमेटी आ गई पट्टा भी सीता रमया जी ये चीज़े कर रहे हैं यहां पर एक पॉइंट आपको ध्यान रखना और वो क्या याद रखना है 1948 के अंदर देखो यह सारी चीज़े है ना आसपास घुम रही है 1946 के अंदर पट्टा भी सीता रमया जी की स्पीच आई 1948 में यहां पर अब आपको क्या दिखाई देगा कि जो मास्टर तारा सिंग जी जो थे यह अपना एक लेटर लिखते है और इस लेटर के अंदर अजीत लेटर था इनका इस लेटर के अंदर इन्हों ने पंजाबी सूबे से अलग हटके किसकी डिमांड रख दी सिक सूबे की लो भई लोहा गरम था मार दिया तो मास्टर तारा सिंग जी ने पंजाबी सूबे से अलग हटके किस सूबे की डिमांड रख दी सिक अब इनका मेन मकसा दिये हो गया कि नहीं पंजाबी नहीं जो सिक कम्यूनिटी है या सिक सूबा है यहाँ पर होना चाहिए और उसका मतलब यही था कि आज का जो पंजाब का वो वाला पार्ट है मलब आप जो हरियाना से बाउंडरिटर्स करते हैं इसको इस वाले पंजाब को हटा दो बाकि जो पंजाब है उसकी डिमांड पंजाबी सूबे सिक की डिमांड इन्होंने 1948 में क्या किया रख दी तो जब इन्होंने डिमांड रखी तो उसी टाइम पे ये धर कमेटी जेवीपी कमेटें की रिपोर्ट आई और ये लोग मनाई कर रहे हैं कि लिंग्विस्टिक बेस पर क्या नहीं होना चीए श्टेट नहीं होना चीए अब एक के बाद एक चीज़ देखो आप लोग 1946 से सुरू हुए हम लोग 1948 में धर कमेटी बना दी वो मना कर रहा है 1948 में पंजाबी सुबे से क्या होना चीए 6 सुबा मस्टर तारा सिंग जी इस सीज़ की डिमांड रख रहे है 1949 में जेवीपी कमेटी आ रही है वो मना कर रही है तो यह 48 और 49 का जो टाइम पेड़ था ऐसा टाइम पेड़ था जहां पर हरियाना भासी मतले हिंदी भासी हरियाना के लोग को और पंजाबी को यह लगने लग गया कि अब हमारी डिमांड पूरी नहीं होगी इसलिए आंदुलन को थोड़ा तीज किया जाए तो जब देखो 1948 से ही मैं आप लोग को बता देता हूँ सिक्स हूबे की डिमांड रोती है फिर हम लोग एक फॉर्मूला लेकर आते हैं और उस फॉर्मूले का नाम क्या था सच्चर फॉर्मूला तो हम लोग इन सारी चीज़ को नहीं अपना रहे है तो उसके कंटेक्ट के बाद कौन सा फॉर्मूला आएगा सच्चर फॉर्मूला पंजाब के जो कि सीम भी थे कौन भीमसें सच्चर तो ये फॉर्मूला दिया गया 1949 के अंदर सच्चर फॉर्मूला उन अक्टोबर 1949 इस सच्चर फॉर्मूले को देखना है क्या होता है देखो पंजाब प्रोविंस वास डिवाइड़ इंटू टू रीजन जो पंजाब प्रांत है इस सच्चर फॉर्मूला जो दिया गया इसको दो हिस्सों में बाटेंगे एक तो होगा पंजाबी रीजन और दूसरा कौन सा होगा हिंदी रीजन होगा पंजाबी रीजन को आपको समझना है और हिंदी रीजन को समझना है सच्चर फॉर्मूला देखो यह जो फॉर्मूला आया इसको कहा जाता है कि इसका बेग्राउंड 46 से लेके 48 तक ही तयार हो चुपाता है पंजाबी रीजन और हिंदी रीजन अब थोड़ा सा मैं आप लोग को बताओं तो देखो एक सेकेंड रुकना भी तो पीछे चले गए हम लोग अब इस सचर फॉर्मूले में देखना है एक तो हमने बोल दिया कि क्या होना चाहिए पंजाबी रीजन और एक कौन सा होना चाहिए अपना हिंदी रीजन तो यह जो पंजाबी और हिंदी रीजन इसके अंदर क्या देखना है इस हिंदी रीजन में आपका कौन कौन सा चित राना चाहिए जैसे आपका रोतत रीजन हुआ आपका गुर्गाम रीजन हुआ आपका करनाल कांगडा हिसार रीजन हुआ करनाल कांगडा हिसार रीजन उसके बार अंबाला नारायंगजड और जगादी जो यमिन नगरण पढ़ता है तो रोता गुडगा, करनाल कांगडा हिसार, अमबाला, नारायंगजड उस टाइम पे उस जगादी ये होना चाहिए इस जो हिंदी है पंजाब की गुर्मुखी लेपी होगी और यहां पर इस हिंदी के अंदर यह कर दिया गया कि इसकी जो दूसरी सेकेंड ऑफिशल लेंग्वेज होगी वो कौन सी होगी सेकिंड लेंग्वेज इसकी पंजाबी होगी अब यहां पर सारी चीज़े ठीक थी लेकिन कुछ एक प्रोब्लम यहां पर थी और यह भी क्या गया कि प्री इन्वेस्टी तक हिंदी में पढ़ाई कराई जाएगी कुछ लेबस के अंद कर दिया कि हमें यह खासी चीजे पसंद नहीं आ रही है और यह जो है पंजाब के अंदर कंपल्सरी कोई सब्जेक्ट दूसरा क्यू पढ़े हम लोग इस चीज़ को लेकर वे बात उठी तो बहुत बड़ा दबावा है और यह सच्छा फोर्मूला काफी बदनाम भी हुआ तो इसके बाद एक चीज़ आप लोग और देखना कि यहाँ पर अगर आप लोग देखते हो जैसे हिंदी और पंजाबी रीजन हिंदी जो है हिसार रोत गुरुगराम करनाल अंबाला महंदरगड कोहिस्तान संगरूर शिमला कांगडा यह वाला पंजाबी बेल्ट जो है उसमें होशियारपूर, जालंदर, लुद्याना, फिरोजपूर, अमरिसर, गुर्दासपूर, अंबाला, अंबाला का कुछ रीजन इसके अंदर आएगा जैसे अंबाला में जो नारायनगड और जगादरी वो यहाँ पर आजाएगा बाकी रीजन इसके अंदर यह है तो दो छेटर के अंदर बात दिया गया लेकिन जनता ने वहां कि जनता ने खुद मना कर दिया कि हम यह सब्जेक्ट इसको हम लोग कंपलसरी नहीं पढ़ेंगे और इसकी डिमांड को लेकर बड़ी ही आपत्ति उन्होंने जताई तो यहां तक यह चीज़ हुई सचर फॉर्म फॉर्मुले को खास अचीमेंट नहीं मिली तो धर कमेटी धर कमेटी फेल हो गई धर कमेटी के बाद जेवीपी कमेटी फेल हो गई यह दोनों कमेटी जब फेल हुई फिर बीच में 1948 में तारा सिंग जी की रिपोर्ट आई उसमें भी कुछ नहीं मिला सचर फॉर्मूला आया सचर फॉर्मूले में भी कुछ नहीं मिला वहां पर दूसरी तरफ क्या था 1949 के बाद जब आंदर प्रदेश के लोगों ने डिमांड पूरी कर दी तो फर्स्ट ओफ अक्टूबर 1953 को क्या बना दिया गया था आंदर प्रदेश बना था जब आंदर प्रदेश बन गया linguistic बेस पर पहला storytelling तो हरियाना की भी उम्मी तेज होगे, कि बाई जब वो बन चकता है, तो अपना हरियाना स्टेट भी बन चकता है, तो इनकी जब उम्मी तेज हुई, तो यहाँ पर भी फास्ट होगे, यहाँ पर भी आंदोलन होगे, और वो कैसे कैसे होगे, वो सारे के सारे हमें देखने हैं, देखो, 1st October 1953 को अंदरप्रदेश बना अब आगे कोई भी स्टेटिस की डिमांड ना रख पाए इसलिए हम लोगों ने कौन सा कमिशन बनाया फजल अली कमिशन 1953 चेतन सर आपको डिटेल के अंदर ये सारी शिजे मुस्तर ने पढ़ाया होगा या फिर आप लोग की कवर करवा देंगे ये ज डाइवर्स्टी जो है उसको हम लोग मेंटेन रख पाए आर्टिकल 29 वाला कुंशेट हम लोग जो है वो भी अच्छे से लागू कर पाए ये फजल अली कमिशन ने बहुत सारी बाते की रिपोर्ट के अंदर फजल अली कमिशन बनाया इस फजल अली कमिशन को ही देखते हरियाना या फिर पंजाब के लोग तो बैठे हुए थे जित के उपर कि नहीं हम तो क्या बनवा के रहेंगे एक अलग हिंदी और एक अलग पंजाबी हिंदी हिंदी हरियाना के इस रिजन के अंदर अपनी हिंदी होगी पंजाब के अंदर उनकी गुर्मुखे लिपी चले फिर स्टेट रियोर्गनाइजेशन एक्ट आया सेवन्थ एमेंडमेंट किया जाता है कॉंसिट्यूशन के ऊपर यह स्टेट रियोर्गनाइजेशन एक्ट जो था फर्स्ट आफ नॉवंबर 1956 में आए देखो फजलली कमिशन 1953 में बनता है और 56 के अंदर कौन सा कमिशन आता है सहा कमिशन लिए एक बार भाई यह चेंज हो गया है थोड़ा सा हाँ इडिजनल फोर्मूला फोड़ी स्लाइड आगे आ गई है देखना भई यह जो स्टेट रियोर्गनाइजेशन एक्ट ह यह कब आया 1st of November 1956 को 1956 के अंदर स्टेट रियोर्गनाइजेशन आया और Constitution में एक एमेंडमेंट होता है सेवन्थ एमेंडमेंट 1956 और इस टाइम पे हमारे पार 14 स्टेट और यूनिट एक्टरी कितनी थी 6 यूनिट एक्टरी लेकिन पंजाब और हरियाना का अब तक कुछ ख यूनिट एक्ट आया है या फजल अली कमिशन बना में बड़ी प्रोब्लम यह दिखाई दी कि जो अपना पंजाब है उस पंजाब को क्या रखा गया जो के तियों रखा गया उसमें कोई बड़ा परिवर्तन नहीं दिखाई दिया और जब इस पंजाब के अंदर कोई क्लास के अंदर कवर हो जाएगा फिर कौन सा फॉर्मूला आया रिजनल फे फॉर्मूला यह क्यों लाया गया ड्यूटिव फेलियर ओफ मला फेलियर का मतला है कि हर्याना के लोग इसको फेलियर बोलते हैं कौन सा फजल अली कमीशन इसने जो कितियों रखा जो हमारी जो ड कि इसने वही चीजर रखी एक छे जो है वह इंदी और दूसरा र मंसा पंजाबी हिंदी रिजन और दूसरा कोंसा अपना पंजाबी रिजिंळन acid खिसार, रोतक, गुरुगाम का पार्ट, गुरुगाम का कुछ पार्ट, उसके बाद करनाल, गुरुगाम का कुछ पार्ट क्या, पूरा गुरुगामे लगा लो यार, ठीक है, अमबाला, ये वाला, पूरा का पूरा, जगादरी, नायंगड, तहसे लिए सब इसके अंदर, म मेहंदरगड और कुन सा रिजन पटियाला यह थोड़ा सा आपको वैसे मैप के अकोडिंग धान रखना पटियाला में एक जगा है कोहिस्तान उसको मिला कर बाकी रेस्ट ओफ दा रिजिए जो बाकी का जो बचा हुआ छेतर है वो किसके अंदर आ जाएगा पंजाबी जिजन के अंदर आ जाएगा तो यह चीज यहां पर आपको नजर आएगी दिखाई देगी तो यह जो रिजिनल फॉर्मुला था छेतरिया फॉर्मुला था इस छेतरिया फॉर्मुले ने क्या किया एक तो हिंदी रिजन और दूसरा पंजाबी पंजाबी रिजन हिंदी रिजन के कि अंदर कौन कौन से स्टेट है इसार रोंतक करनाल उसके बाद अंबाला में नाराइंगर जगादरी सिमला का कुछ पार कांगरा का कुछ पार यह आपका पतियाला के अंदर कोहिस्थान रेजन इसको मिलाकर जीन्द और नर्वाना छेतर इसको मिला करमा आप लोग को थोड़ा सा ये आपको PDF में भी नोट्स में मिल जाएगा कौन-कौन से छेतर इसके अंदर था और बाकी सेज बचा हुआ छेतर किसके अंदर ये आपको दिखाई देगा पंजाबी के अंदर 1956 के अंदर ये छेतरीय फॉर्मूला लागो किया गया है लेकिन कुछ खास अचिवमेंट यहाँ पर मिली नहीं 56 के अंदर जब ये छेतरीय फॉर्मूला लागो किया गया तो 1957 में 1957 में पंजाब में हिंदी आंदोलन चलाया गया पंजाब के अंदर अपना कौन सा आंदोलन चलता है 57 के अंदर हिंदी आंदोलन और ये जो पंजाब का हिंदी मूवमेंट था पंजाब से हरियाना अलग या हरियाना पंजाब अलग इसको एक बड़े लेवल पर लेकर जाता है 57 में जब आया तो अब तक ये लग चुका था कि या कुछ खास अचीवमेंट हम लोग को नहीं मिली है जब ये खास अचीवमेंट नहीं मिली तो तारा सिंग जी थे वो निकल कर आते और 1960 में 1960 के अंदर वो फिर पंजाब या उनकी जो सिख सुबे के डिमांड थी फिर उसको रखते है और तारा सिंग जी एक अंसन भी करते है लेकिन 60 के टाइम पर भी कोई खास अचीवमेंट मिली नहीं तो अब देखो टाइम पर बीटता जा रहा है 1957, 60 पंजाब सुबे की मांग यहाँ पर अंदोलन हो रहे है एक अलग नित्रतों की रूप में अलग लीडर निकल कर आ रहा है इन सारी घटनाओं के बीच फिर दिखाई देगा आपको 1965 में सिख्टी से लेके 65 तक कुछ खास लब दिया है यहाँ पर नहीं हुई 65 में आपको दिखाई देगा संथ फते सिंग का वर्थ होता है सिरोमानी अकाली दल के वाइस प्रजिडेंट भी रहे चुके थे संथ फते सिंग संथ फते सिंग का अंचन होता है संथ फते सिंग ने दो बार अंचन किया पहली बार यह जो अंचन करते तो 1965 में उस टाइम पर पाकिस्तान के साथ हमारा हमारी वर्थ शुरू हो गई थी तो उस सीज़ को देखते हुए फिर आंदुलन को रोकना पड़ा अंचन को रोकना पड़ा फिर यह दुबारा आते हैं और जब दुबारा आते हैं तो 21 दिन की भूख हड़ताल पर बैठते हैं और बोलते हैं कि भाई जब तक बननी जाता तब तक हड़ताल पर बैठा रहूंगा अब इतना दबाव सरकार के उपर बन चुका था कि जौला नहरू जी पहले एक बार इनसे बात करने भी गए थे अंचन को लेकर लेकर उसका फिर फाइनली कोई नतीजा नहीं निकला लेकिन अब टाइम प्रेड जो आया वो कौन सा टाइम प्रेड आया तेही सेप्टेंबर 1965 का देखें सारी बाते आप लोग को नोट्स में मिल जाएगी यह जो 1965 का टाइम प्रेड था इस टाइम प्रेड पे क्या हुआ सरकार ने देखा कि 1960 से लेके 65 तक यह दो साल ऐसे है कि इसमें एक बड़े लेडर के रूप में मास्टर तारा सिंग जी दिखाई दे रहे है और द दूसरे बड़े लेडर के रूप में फते सिंग जी संत फते सिंग जी यह दोनों के दोनों बड़े लेडर के रूप में दिखाई दे रहे हैं और इनका लगातर अंसन चल रहा है और फाइनली तेही सप्टेंबर 1965 को दबाव में आकर इन चीजों को देखते हुए क्या कर अब क्या होगा अब तो शिरफ एकी चीज होगी कि अब जो है हम लोग एक परलेमेंटरी कमिटी बनाएंगे संसद्य समीती बनाएंगे और इस मामले की जाच करेंगे आप अनसन तोड़त और आपके डिमांड को हम पूरा करते हैं अब यह परलेमेंटरी कमिटी बननी थी और यह परलेमेंटरी कमिटी जो बनी वो किसकी अध्यक्सता में बनी उस टाइम पे हमारे जो स्पीकर साबते हुकुम सिंग उनकी अध्यक्सता के अंदर एक परलेमेंटरी संसद्य कमिटी बनती है यह संसद्य कमिटी अपनी रिपोर्ट देती है यह इस पूरे मामले की ज कमिशन बनाया जिस कमिशन का नाम क्या था सहा कमिशन कौन सा कमिशन सहा कमिशन सहा कमिशन यह जो सहा कमिशन था जो हमारे जड़ सहाब है जश्टिस जैस सा इसी सा उनकी अध्यक्सता में यह बना सहा कमिशन और इस सहा कमिशन के तीन मेंबर थे एक तो खुद जस्टी जैस सहाब थे एक हमारे दत सहाब थे और दूसरे फिलिप सहाब थे तो सहा कमिशन तीन मेंबर कमिटी बनी और इसने अपनी रिपोर्ट दी और रिपोर्ट के अंदर फिर फाइनली पंजाब रियोर्गनाईजेशन एक्ट पास किया गया और बाउंडरी कमिशन पास किया गया और फिर फाइनली इसके रूप में गठन हो गया एक नए हरियाना स्टेट के रूप में गठन हो गया तो आपको पूरा background समझना है कि हरियाना का जो गठन हुआ वो किस commission की report के basis पर हुआ सहा commission या 1st of November 1966 को जो हरियाना state बना तो हरियाना state उस time पर जो उसके साथ district थे वो किस की report के उपर बेशते सहा commission की report के उपर बेशते अब आपको वो सब नहीं पढ़ना कि भाई क्या कहते है क कि किस दिन वर्थ किया वर्थ किस दिन दोड़ा पानी किस दिन पिलाया नहीं यहां पर आप एक complete historical background समझना है कैसे कैसे report है यह पूछ सकता है कि सहा commission में कौन member नहीं था एक तो जस्टे जेस साब थे एक दत साब थे एक फिलिप साब थे तो यह तीन member थी सारी चीज़ आप आप लोग को notes के अंदर मिल जानी है कौन-कौन से शेतर है इसके अंदर वो आपको ध्यान अटने हैं तो साथ district आपको किसकी दिखाई देगी सहा commission की दिखाई देगी इस साथ district में कौन-कौन सी है और उसके बाद कौन-कौन सी district बनती है वो सारी हम लोग देखेंगे अभी आप लोग यह देखना देखो फर्स्ट ओफ नवंबर 1966 को साथ district बने अंबाला, रोतक, महंदरगड, गुरुग्राम, गुडगाउं, करनाल, हसार और जिन अगर आप लोग देखते हो तो जनरली आपको यह वो ही साथ district दिखाई देंगे जिसकी डिमान लगातार ही हिंदी भासी को लेकर होती आ रही है हाँ इसके अंदर सिमला, कांगडा जो रिजनल फोर्मूला वाला जो पाइंट था उस रिजनल फोर्मूले को वाली वे चीज़ों को लागू नहीं किया और दत साहब ने तो ये तक भी कहा खरड और चंडीगड भी इसके अंदर नहीं शामिल एक बार देख लेते हैं, मैप के अंदर आप लोग देखना, देखो ये है, ये आपको मैप दिखाई देगा, आज की जो 22 डिस्टिक आपको दिखाई दे रही है, वो आपको इस तरीके किये, जब बना था तो कितन डिस्टिक ती साथ थी, अब एक बार ये और जान लेते क कि कौन कौन से डिस्टिक कब कब बनी, 66 के बाद आप लोग अगर देखते हो, तो 1972 के अंदर भीवानी और कौन सा बनता है, सोनिपद बनता है, 73 में कुरूचेतर बनता है, 75 में कौन सा बना, सिर्शा, 79 के अंदर कौन सा बना, फरीदावाद, 89 में कैथल रेवाडी पानिप कि तो दो बार की स्टोरी दिखाई देगी, जब आगे पढ़ाऊंगा तो थोड़ा सा बताऊंगा भी आप लोग, तो ये चार डिस्टिक नए बनकर आते हैं, फिर आपका पंच्कुला बना, 95 में, 97 में आपका फतेहाबाद और जजजर बना, अब 5 के अंदर मेवात बना, जो लेटेस्ट बना, है भीवानी को अलग करके, भीवानी से अलग होकर कौन सा, चरकी दादरी वो कब बना, 26 के अंदर, तो ये सक्षी सिट के बदा है, कई तो कई बार तो ऐसा होता है कि यह पूछ लेता है कि लिटर डिस्टिक कौन सा बना है तो यह कुछ लिस्ट है जो आप लोग के सामने है 66 के बाद वो डिस्टिक जो यहां पर बने है अब देखो अभी के टाइम पर हमारे पास इन बाई स्टेट को कितने स्टेट को इन 22 स्टेट को 22 डिस्टिक को स्टेट बोल रहा हूं बई मैं कि ज्यादा स्टेट यह आ जाता है 22 डिस्टिक को किई 6 डिविजेन में बाटा गया है और वो सिक्स डिविजेन कौन कौन सी है और उसमें कौन मोर्ण कॉन सी डिस्टिक आती है वह एक वर उसकी लिस्ट आप लोग को देखनी है क्याश्प हो इंपोरेटन बनता हैे-ग्जाम में पूसता है अब आपउसको ऐसे ऐसे ध्यान रख सकते हो कि अगर आपको मैप पता है हरियाना का तो मैप के बेसिस पर आप उसको ध्यान में रख सकते हो कि देखो कौन कौन से division है अपने six division कौन कौन से है main main आपको समझ लेने है पहले चार थे बाद में दो चुट गई कितने होगे च्छे होगे करनाल डिवीजन अब आप एक सीज़ देखो करनाल डिवीजन में कौन-कौन सा आ रहा है एक आपका करनाल एक पानीपत एक कैथल तो एक बर मैप पर आप लोग जाओ यह हो गई अपनी करनाल डिवीजन कौन सी डिवीजन करनाल डिवीजन करनाल डिवीजन पहली डिवीजन करनाल कैथल और पानीपत इन तीन को मिला कर यह अपनी कौन सी होगी पहली डिवीजन होगी ठीक है इस डिवीजन के अंदर अपने कितने डिस्टिक सामिल है अपने टीन डिस्टिक सामिल है अगला देखो यह है ना इतने इजली से याद हो जाएंगे आपको कि आप नीर भाई के देख लो कि फरीदाबाद डिवीजन है तो फरीदाबाद में कौन-कौन सा है फरीदाबाद पलवल और नू अमबाला डिवीजन है तो अपर पार्ट देख लो अमबाला का एक साइड पंचकुला है एक साइड यमननगर और नीचे की तरफ कौन सा है कुरूचेतर है करनाल हो गया करनाल के नजदीक में उपर की तरफ जो कुरूचेतर है कुरूचेतर तो किस में आ जाएगा अमबाला डिवीजन में एक तरफ आपको कैथल दिखाई देगा एक तरफ आपको कौन सा दिखाई देगा पानीपत दिखाई देगा पानीपत से जो नीचे सोनीपत आता वो रोतक डिवीजन में आता है तो ये करनाल में कैथल और पानीपत अंबाला देखते हो तो अंबाला बीच में हैं अंबाला क कि इस साइड पंचकुला, इस साइड यमनानगर और इस साइड क्या है, कुरूचेतर, ये हो गई अपनी कौनशे डिविजन, अमबाला डिविजन, रोतक डिविजन, सोनी पत, रोतक, जजजर, भिवानी, दादरी, देखो, रोतक आपको दिखाई देगा, भिवानी से अलग की तरफ दिल्ली-दिल्ली से इस साइड आपको जजर, गुरुग्राम के नजदीक में, गुरुग्राम इसके अंदर नहीं आएगा, ध्यान लगाएगा, भिवानी, दादरी, और रोतक, ये रोतक डिविजन के अंदर आएगे, चार ये होगे, दो डिविजन अपने और ब एगा, अब लादी और महंदरगद, गुरुग्राम इसे अंदर अगा, तो ये पूरा का पूरा आपका घुका, मैप के अकोडऄ और देखना है उस षिज को, अगर आप लोग मैप के अगोर्डिंग और देखना एक बार आप लोग देखो अगर आप लोग मैप के अगोर्डिंग इस चीज़ को देखते हो तो ये वाला हो गया अपना कौन सा अमबाला डिविजन वाला पार्ट ठीक है अमबाला पंचकुला ये रोतक वाला ये अपनी करनाल डिविजन हो गए ये अपनी कौन सी हो गए गुडगावा डिविजन फिर आपकी ये वाली नजदीक वाली कौन सी हो गए रोतक ये वाली कौन सी हो गए हिसार डिविजन इस तरीके से यह आपकी आपकी कौन सी हो गई फरेद दावात वाली तो इस तरीके से आप लोग अगर मैप आपको पता है कि कौन सी डिस्टिक किसके अंदर आती तो आप इसली आप उसको बता सकते हो कि कौन सी डिस्टिक किसके नजदीक में बाउंडरी टच हो रही है तो आप इस map को देखकर easily बता सकते हो कि कौन सी किस division के अंतरगत ये अंदर आती है देखते एक बार last में चलते हैं अब 6 division हो गई अब इस 6 division के अंदर कितनी district बनी हुई है अपनी 22 district 22 districts बनी हुई है जब बना था तो कितनी district थी 60 district थी तो ये कुछ development हुआ जिसमें हमें दिखाई देया कि हरियाना का development या हरियाना की formation एक नए state के रूप में कैसे कैसे होती अब आपको मैंने पूरी story बताइए कब जब हमारी सर्जी अर्जन की treaty हुई 1803 से लेके अब तक की story और आपको इसी वे में ध्यान लखना है एक बर मैं पूरी class का recall revision करा देता हूं 1803 के अंदर इस्ट इंडिया company का part बने गया ये 1832 के अंदर एक अलग नोर्थ वेस्ट फ्रेंटियर नोर्थ वेस्ट प्रोविंस का part कानपूर का part दिखाई देगा 1858 के अंदर पंजाब के अंदर मिला दिया गया 1926 के अंदर पीरजादा मुहम्मद हुसेन साहब इसकी अलग डिवान रखेंगे दिल्ली में मिलाने की क्यों उनके interest थे वो पूरी story मैंना आप लोग को बताई है 26 बीत जाने के बाद जब 1928 आया तो दिल्ली वरकिंग कमिटी कॉंग्रेस की जो वरकिंग कमिटी थी वो भी इसको इजाज़त दे देती है 31 जो आया तो कॉर्बेट साफ जो थे finance कमिशन और secretary साफ जो थे वो भी इस चीज़ को एक demand के तोर पैसे एज़े रखेंगे जब ये second round table conference हुई तो उसके बाद जो आगे का time period आपको दिखाई देगा कि यहाँ पर हम इसको independence के बाद अगर हम लोग देखते हैं तो हमारे यहाँ धर कमिटी बनी जे वी पी कमिटी बनी फजल अली आयोग बनाया और यह सब मना कर देते हैं कि भासा के अधार पर language के बेस पर state नहीं बनेगा तो जब इन्होंने मना कर दिया तो उसी बीच हम लोग एक formula तयार करते हैं जिसका नाम था सचर formula सचर formula ने हिंदी और पंजाबी छेतर के अंदर बाढ़ दिया गुर्मु के लिपी होगी प्री उनिवस्टी तक पढ़ाई करवाई जाएगी तो यह इस तरीके की चीज़े उसके अंदर सचर formula में दिखाई दी लेकिन कुछ खास achievement मिली नहीं बद नाम और शेतर सचर formula उसक सिंग जी वर्थ रखते है 65 के अंदर दो बार फास्ट रखा जाता किनके द्वारा संत्फते सिंग के द्वारा और फिर दबाव में आकर एक बार सरकार क्या करती है भाई अब तो बनना ही जाएगा हुकम सिंग जो कि हमारे स्पीकर साब थे उनकी अध्यक्सता में एक पार सिंग यह पूरी स्टोरी थी किसकी हरियाना की आई होब आपको पूरी अच्छे समझ में आ गई होगी अगले नेक्स्ट क्लास जो होगी अपनी इसी से आगे फिर हम लोग कंटिन्यू करेंगे जो हरियाना की पॉलिटी के अधर पॉर्षन वह हम लोग कवर करेंगे थेंक् हम लोग्षन वी करेंगे भी करेंगे उस्टोरी थेंगे डि arriv Ot